हमने जो मिस्टेक किया है आप लोगों को बता रहे हैं कि आप लोग ना करो पाव भाजी खाने का मज़ा ही कुछ अलग है पहुंच गए है हम लोग एंगलबर्ग अब घूमते हैं यहां पर और आपको भी दिखाते हैं यह चोटा सा शेहर शेहर क्या चोटा सा टाउन बट बहुत ही टूरिस्टिक है यहां पर पार्किंग लॉट में जो उपर माउंट इटलिस में जहां जा रहे हैं mostly लोग हम तो नहीं गए क्योंकि लास्ट टाइम हम गए वे थे वहां पर तो वहां पर अराउंड मिनिमम ऐ थिंग 30 टूरिस्ट बसे होंगी बट बहुत ही ब्यूटिफुल है यह टाउन तो आपको भी कराते हैं इस टाउन की सैर अनी सिंग तो लगी हुई है वादियों में खोई हुई है वह उपर पहाड है मांट टितलिस का जो व्यूइंग पॉइंग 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 पीछे वहां से जाती है और पूरा उपर आपको लगाती है यह 12th century का monastery है यहां पर की cathedral है इस बार तो टाइम निया है नेक्स टाइम आएंगे तो पराग्लाइडिंग करेंगे यहां पर किसी भी तरफ देख लो इता सही वीव है माउंटेंस का यह वो होटेल था जहां हम लग लास्ट टाइम रुके थे तरस में यहां से बहुत अच्छा वीव माउंटेंस का इस बार तो नाइट स्टे नहीं है एंगलबर्ग में बट अगर आप लोग कोई आ रहे हैं तो डे टूर इस गुड़ पर अगर नाइट स्टे कर सकें तो बहुत ही बढ़ी रहा दो तीन इंडियन रेस्टरॉन भी है यहां पर अगर इंडियन खाने को मिस करें हो तो इंड एक तो स्पाइस बाजार अभी तो बंद है यह बट आम प्रिटी शूर डिनर के लिए खुला होगा वाव लुक दीज कि दीज आए थाव निए बटन के लिए खाएस बटन का तो समयश्यार का। अरी कर देख लीजिए थात्रीम से लिए कंटे का लुक डूर गंटे का ट्रेंग एंगलबक आजाओं अरलूसन पर लुसन में जान पड़ता है और वहांँ एंगलबक बट इस अगलबक और तोल तो आप ट्रेन लेके अराम से अपने हिसाब से भी आ सकते हो यहां पर है वही हम सोच रहते हैं पहले करने का बट फिर तूर वाला भी सेमी प्राइस पड़ रहा है हमें सोचा कि जलो टूर के साथ ही चलते हैं यहां पर जाके इनका मेन्यू चेक आउट करते हैं टॉलिट्स वगरा भी है यहां पर और यह देखो पार्किंग लगी हूँ यह बसीज की यह हमारा व्यू है और इस व्यू के साथ पाव भाजी खाने का हमाजाई कुछ अलगा हैं साथ में सब्सादा किया हमने तो अभी क्यूंकि फूल सीजन में नहीं हैं यह लोग तो सारी बाइक्स रेडी नहीं थी इनके पास बट कुछ इलेक्रिक मांटन बाइक्स रेडी थी उन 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 बाइक्स के चार्जिस थे अरांड 70 80 यूरो फॉर हम लोग तो अभी क्योंकि टूर के साथ हैं तो हमारे पास हैं ही सिर्फ दो घंटे तो अवस लाकिट से वेस्ट अफ मनी कि हाफ डे के लिए हम 80 यूरो दें और फिर वन अन हाफ आवर में इसे वापिस दें तो एक और शॉप बताई हैं वहां पर जाके चेक आउट करते है कि उनके क्या प्राइजिस हैं और आवल ही बेसिज पर वो लोग दे रहे हैं कि नी बाइक रेंटल का तो या स्कूटर रेंटल का तो आज हमारा दिन है आप मोस्तमी सारे बैसी जी ये ओल रहे हैं कि क्योंकि अभी शोल्डर सीजन है तो अवेलिबल नहीं है तो एक और क्योंकि एक वाँ ब्रेट बेकिंग अब को अगुद सुनी देख इस जाए और चाय और किया यहां पर और चैल में गूओ अगी यहां चाय जाए और हम लोगों को साथ में टाइमर देखे गए है कि तीन मिनेत बाह यह बूद गाएगी तो यहां जाए गाए तो यहां पर और चाय के साथ व्यू है यह वाला साइकिल को हमें मिली नहीं तो हमने का चाय और व्यू से ही काम चला हुद इस वाले होटेल में रुके थे हम लास्ट टाइम और अभी था हम इसके पूरा उपर तक नहीं गया है लेकिन यहां से भी काफी अच्छा व्यू है अस यू कि ए अगें अगें जितना मैं बोलू हूँ कहीं भी चले जाओ आज का दो टे इतना क्लियर है कि व्यू इतना मस्त मिल रहा है तो यह है वो टनल जो कि टिटलिस सोरी नोट टिटलिस होटेल की लिफ्ट की तरफ जाती है अब आज का दिन हमारा अल्मोस्ट खतम हो गया है हम लोग अब वापिस जा रहे हैं अपनी बस की तरफ और फिर निकलेंगे वापिस से जूरिक के लिए तो होपफुली आप लोगों को भी एंगल बर उतना ही पसंद आया जितना हम लोगों को अभी जाते टाइम के जो और कुछ व्यूज हैं वो आपको दिखाएंगे और फिर मिलते हैं आप से कल कल के लिए भी कुछ स्पेशल है कल जूरिक को छोड़ के निकल रहे हैं हम लोग कहीं और के लिए तो वो आपको बताते हैं कि कल कहां जाएंगे और क्या प्लान है उसका तो आपको कल ही पता चलेगा वेल एक बार और यहां का व्यू पांटिंस का देख लीजे और एंगल बर्ग एज़ाएंगल बर्ग एज़ा है जाहे आप डे टूर के लिए आओ या फिर यहां पे एक दो या जितनी भी नाइट्स आप रुखना चाहो बोर नहीं हो गए इस एरिया से एंगल बर्ग से तो बस से आ गए थे सिटी फिर सिटी में कुछ खाना पीना ढूंडा हमने जो कि एक डिजास्टर ही रहा स्विजलन का फेमस चीज फॉंडू जो हम एक एक एक्चल मैं डिजास्टर इसलिए रहा क्यों कि जिस रेस्टरों में हम लोग गए थे वो जगया बेकाल थी और खाना यहां पर है भी कॉस्टली तो इसलिए अगर एउडी में लगाएं तो अराउंड हंडर्ड एउडी लग गए हमारा बट एकदम डिजास्टर था वो जो एक हमने चीज फॉंडू ओर्डर किया था उसे यह लोग बोलते हैं क्लासिक फॉंडू और उसमें सिर्फ आपको सुखी ब्रेड और चीज गरम करके दे देते हैं और बस वही खाओ उसके साथ आपको वेजटेबल्स यह कुछ अगर और करना है तो वह एक्स्ट्रा ओर्डर करना पड़ेगा जो कि हमें आइडिया नहीं था सो इसलिए अगर यहां आओ और आप लोग पहले तो अच्छे से देख पूछ लो अगर चीज पॉंडू ओर करो तो थोड़ा सोच समझ के क्योंकि खाना हर एक खाना ही खेर महंगा है स्विजलेंड में बट अगर खाना अच्छा हो तो इश्यू नहीं होता है पर अगर खा अब आप लोगों को बता रहे हैं कि आप लोग ना करो इसलिए बट अधर दन दाट एवरिफिंग वस परफेक्ट तो अब हम पहुंच रहे हैं अपने आज रात के ठिकाने में और कल सुबह तो निकलना है यहां से तो कल आपको बताते हैं कि कहां जा रहे हैं तो रेडी र